आप हर दिन फ्रेश मूड से टाइम पर ओफिस पहुचने के लिए घर से निकलते होंगे जाने का समय तो तै होता होगा लेकिन घर लोटने का नहीं 8 घंटे की ड्यूटी को 13 से 14 घंटे तक करते होंगे सारा दिन शीशे के एक बंद ओफिस में लगातार अपने डिस्क पर बैठे कम्प्यूटर, फाइलों और फोन में लगे रहते होंगे कई बार काम का दबाव इतना बढ़ जाता होगा कि दिमाग और मन दोनों खीज उटता होगा जल दबाजी में कोई भी काम ठीक से नहीं होता होगा यदि ऐसा लगातार हो रहा है तो फिर आप ओफिस सिंड्रोम से ग्रस्त हैं ओफिस सिंड्रोम से वे लोग ज्यादा पीरित होते हैं जो लगातार डिस्क जॉब करते हैं देर तक बिना ब्रेक लिए एक ही जगह पर बैट कर काम करते रहते हैं सही पोश्चर में नहीं बैटते हैं साथ ही ओफिस का वातावरन भी इसके लिए जिम्मेदार होता है दरसल काम के दबाब में अधिकतर करमचारी के चेहरे पर तनाव, गुसा, खीट देखकर भी आप इसके शिकार होने लगते हैं ओफिस सिंड्रोम होने पर आपको सिरदर्द, कमर और कंधों में दर्ड, उंगलियों, कलाईयों और हाथों में दर्ड, पेरों और कलाईयों में सुनता, ड्राई आइज, आखों का चौन धियाना, मान सपेशियों में दर्ड, कनावादी लक्षन देखे जा सकते हैं हाला कि ज़रूरी नहीं कि ये सभी लक्षन होने पर आपको ओफिस सिंड्रोम के समस्या हो ही, ये किन ही अन्य कारणों से भी हो सकते हैं, इसलिए समय रहते डॉक्टर से संपर्क करना ज़रूरी है, कुछ बातों को अपना कर ओफिस सिंड्रोम को रोका जा सकता है, आप कम् कम्प्यूटर के डिस्प्ले एंगल को 5 से 20 इंच चो और आपके A1 कम्प्यूटर के बीच की दूरी लगभग 18 से 30 इंच होनी चाहिए, यदि ऐसा नहीं है, तो फिर आखों में दर्ड, तनाव और पानी आने का कारण भी यही है, आपके डेस की उचाई जितनी है, उतनी ही आपकी कुर्सी के हाथ वाले हिस्से की उचाई भी हो, तभी आपकी कोहनी कीबोर्ड या माउस के इस्तिमाल के दौरान सही पोजीशन में रहेगी, कुर्सी पर पैर चड़ा कर न बैठें, पैरों पुपहर्श पर लटकने दें, यह तो रही सही तरीके से बैठने की बात, यदि आपको लगातार सिरदर्द या फिर कमर में दर्द रहता है, तो इसे नजरंदाज न करें, काम को लेकर तनाव या दबाव बहुत ज्यादा है, तो बेहतर है कि आप कुछ दिनों की छुटी लेकर कहीं सेर कर आएं, इससे आपको तरोता जावर रिलैक्स महसूस होग ऐसे ओफिसेज न सिर्फ अताजी हवा, बलकी धूप से भी लोगों को वानचित करते हैं, इस वज़े से शरीर में विटामिन डी की कमी होने लगती है, जिससे घडियां कमजोर हो जाती हैं, वेस्ट दिन चर्या और आधुनिक संसादनों के कारण लोग धूप नहीं ले प